लंबा कंटेंट नहीं देख पाते तो कोई बात नहीं, BeYourBest क्लिप्स पे आप सब डिफरेंट पार्ट्स में बिंज वॉच कर पाओगे। Anyway, next trending hair cut है मेरा फेवरेट, जो मैंने पिछले इतने साल से रखा हुआ था, crew cut. इस hairstyle को मैं बोलता हूं best hairstyle एवर। ये चाहे आपके बाल स्ट्रेट हो, वेवी हो, कर्ली हो, फर्क नहीं पड़ता, सब पे अच्छा लगेगा। इसमें हेयर लेंथ आपको एकदम छोटी करनी होती है क्योंकि इसमें साइड में एकदम छोटे छोटे बाल होते हैं, बिल्कुल मतलब मान के चलो ट्रिमर को जीरो या वन पे रख के फेड करके ऊपर तक, और जो आपके मेन एरिया, क्राउन एरिया वाले बाल होते हैं वो भी एकदम छोटे होते हैं, बिल्कुल आप मान लो कि एक या दो सेंटीमीटर। मैं कहूंगा जितने छोटे कटवा पाओगे उतना बेटर है, लेकिन अगर ज्यादा छोटे हो गए तो आपका स्कैल्प भी दिख सकता है अगर आपको हेयर थिनिंग है, जैसे मेरे को है तो मैं एकदम छोटे नहीं करवा पाता, मैं थोड़े से ही, मेरे को थोड़े से लंबे छोड़ने पड़ते हैं ताकि मेरा स्कैल्प ना दिखे। अब इसको मेंटेन करने के लिए ऐसा है कि आपको हर दो हफ्ते में हेयर कट करवाना पड़ेगा और बहुत लंबा हेयर कट चलता है क्योंकि इसमें ना बहुत प्रिसिजन से, बहुत सावधानी से वो फेड करना होता है। लेकिन मैं कहूंगा कि आप दो हफ्ते में एक बार मत करवाओ, उससे तो आपके मतलब आपके खर्चे बढ़ जाएंगे ना। वैसे तो इसमें हेयर प्रोडक्ट को यूज होता नहीं, तो आपका इकलौता मेंटेन करने का कॉस्ट सिर्फ हेयर कट है। मतलब आपने दो हेयर कट करवाए अपने पूरे महीने में, आपको कोई प्रोडक्ट नहीं लगाना पड़ेगा। लेकिन इसमें एक और तरीका है कि अगर आप एक बार ये हेयर कट करवाते हो और अपने बालों को बढ़ने देते हो, जैसे मैंने crew cut करवाया था और अब मैं बढ़ने दिया तो अब मेरा एक मेसी क्विफ बन गया। तो जैसे crew cut के बाद धीरे धीरे बाल बढ़ते हैं ना, तो आप अलग अलग hairstyles रख सकते हो, आपको एक महीने तक हेयर कट करवाने की जरूरत ही नहीं है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
तो मान लो आपने crew cut करवाया, पहले एक दो हफ्ते तक आपने वही अपना मस्त crew cut एंजॉय किया, उसके बाद आपके बाल थोड़े से बड़े हो गए तो आपने थोड़ा सा प्रोडक्ट लगा के खड़े कर लिए, साइड में कर लिए, आगे गिरा लिए, कैसे भी कर लिए, crew cut एक बार आपने करवा लिया तो मजे आ जाएंगे। और ये भी भाई दो सौ से तीन सौ रुपए महीने में निकल जाएगा। और इसकी बेस्ट बात यह है कि ये हर जगह अच्छा लगेगा, मतलब आप ऑफिस में crew cut लेके जाओगे वहां पे प्रोफेशनल लगेगा, डेट पे जाओगे वहां पे सेक्सी लगेगा, दोस्तों के साथ जाओगे वहां पे कूल लगेगा। ये बहुत कंटेक्सचुअल हेयर कट है। अब मैं यही बोलूंगा कि ये सबसे स्टाइलिश हेयर कट नहीं है या स्टाइलिश hairstyle नहीं है, लेकिन ये सबसे वर्सेटाइल है, हर जगह अच्छा लगेगा। देखो अगर आपको कुछ स्टाइलिश करवाना है तो फिर ऑब्वियसली आप एक क्विफ रखोगे या फिर वो ईमो रीलर वाला जो पहला बताया था फ्रिंजेस, वो सब रखोगे, बट उसमें मेहनत भी बहुत।